The difference between two digit number and the number obtained by interchanging the digit, interchanging the position of the digit is 54. Suppose हमारा टू डिजिट नंबर है ए बी, डिजिट इंटरचेंज करेंगे तो हमारा बी ए हो जाएगा, इसका माइनस है हमारा 54, ये हमें दिया हुआ है। देन हमें टू स्टेटमेंट दिया हुआ है, the sum of the two digit of a number can be determined. सबसे पहले देखते हैं इस इंफॉर्मेशन से हम क्या-क्या निकाल सकते हैं। हम ए बी को लिख सकते हैं ten A plus B and B A को लिख सकते हैं ten B plus A, that is 54। ये कैसे लिखें, ये सिंपल सपोज हमारे पास अगर 55 होता है तो सिंपल इसको हम five into ten plus five लिखते हैं। सो इसी फॉर्म में लिखा हुआ है 50 प्लस 5 55। अब इसको बस सिंप्लीफाई करेंगे हम, सिंस माइनस साइन है तो हमारा क्या हो जाएगा टेन ए प्लस बी, और ये दोनों माइनस है तो minus ten B minus A that is equal to 54। ये टेन ए टेन बी को साथ में रखेंगे तो ten common A minus B, और यहाँ देखिए ये माइनस ए है और ये प्लस बी है, तो अगर माइनस वन कॉमन ले लेते हैं तो हमारा ए माइनस बी हो जाएगा, that is equal to 54। Then simple equation solve, ten minus one यहाँ हो जाएगा और ए माइनस बी कॉमन जो है हमारा A minus B that is equal to 54। So यहाँ ए माइनस बी क्या हो गया is equal to 54 divided by ये टेन माइनस वन आएगा नीचे nine, that is equal to six. तो A minus one, A minus B का वैल्यू हमारा 6 आ गया, ठीक है, ये हमारा वैल्यू आ गया। अब देखेंगे कि हमारा क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ हो सकता है। सो हमारा पॉसिबिलिटी इसी सब में होगा, 1 से 9 तक नंबर हो सकता है, 0 नंबर नहीं होगा बिकॉज अगर 0 अगर हो जाएगा तो एक भी वैल्यू तो हमारा एक, एक जो नंबर हो जाएगा वो सिंगल डिजिट हो जाएगा, तो 1 से 9 के बीच में होगा। तो A minus B is equal to 6। So तीन पॉसिबिलिटी हमारा आ रहा है यहाँ से, 1 7 2 8 एंड 3 9, ठीक है। अब आगे देखते हैं यहाँ क्या लिखा है, the sum of the two digit of a number can be determined only if the product of the two digit is known. Suppose अभी तक हमारे पास सम निकालना है, सो अब तीनों कॉरस्पॉन्डिंग सम देखेंगे क्या है। सो मान लीजिए इन-, इसका सम डिवाइड कर लेते हैं, इसका सम हमारा 8 आएगा, इसका सम 10 आएगा और 12 आएगा। इसका मतलब है कि हमारा 3 सम आ रहा है। अगर हमें प्रोडक्ट पता है तो हम क्या नंबर निकाल सकते हैं। सपोज प्रोडक्ट ये तीनों का क्या है, हमारा पहला का 7 हो जाएगा, दूसरा का 16, तीसरा का 27। अगर हमें, हमें प्रोडक्ट पता है, सपोज 16 पता है कि प्रोडक्ट क्या है, तो एग्जैक्टली 16 पता है तो 16 ये एक तीनों में से 16 यूनिक है, मतलब हमारा नंबर 2 और 8 हो जाएगा। मतलब ये स्टेटमेंट अगर ओनली नहीं लिखा रहता तो ये सही हो जाता। यहाँ क्या लिखा हुआ है कि अगर प्रोडक्ट हमें पता है तो हम सम निकाल सकते हैं। यहाँ दिख रहा है अगर प्रोडक्ट अगर हमें 27 पता है तो हमें नंबर पता चल जाएगा 3 और 9 है। हमारा प्रोडक्ट 7 है तो हमारा नंबर पता चल जाएगा 1 और 7 है। लेकिन यहाँ ओनली लिखा है तो हम चेक करेंगे कि और कोई ऐसा पॉसिबिलिटी है। सपोज हमें रेशियो भी पता है नंबर का, सपोज हमें रेशियो अगर पता है, रेशियो के लिए हम सपोज हमें ए और बी का रेशियो पता है, यहाँ 7 है, यहाँ सपोज ए और बी का रेशियो 4 है और यहाँ सपोज 3 है। अगर हम रेशियो भी अगर हमें पता होगा तो तीनों रेशियो यूनिक है। सो मान के चलिए हमें क्वेश्चन में दिया है कि, अ, यही क्वेश्चन दिया होगा और हमें रेशियो पता होगा ए टू बी का रेशियो सपोज दे दिया हमारा सेवन दे दिया, तो उस केस में भी हम नंबर तो निकाल ले रहे हैं ना कि ए और बी वन और सेवन है। इसका मतलब है ये जो स्टेटमेंट है वनली जो दिया हुआ है कि केवल प्रोडक्ट पता होगा तभी हम निकाल सकते हैं, तो ये गलत स्टेटमेंट हो गया, क्योंकि हम रेशियो पता है तभी तब भी निकाल पा रहे हैं, तो ये वनली वाला स्टेटमेंट जनरली ही गलत होता है। तो ऐसे हम लोग वन एलिमिनेट कर दिए। नाउ आते हैं सेकंड में, the difference between the two digit of the number can be determine. तो अभी देखिए डिफरेंस तो हम लोग ने पहले ही डिटरमाइन करके रखा हुआ है यहाँ पर, देखिए ए माइनस बी, मतलब ये सही है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, B only, that is B two only. So आपको क्लेरिफाई हो गया होगा। हम लोग पहले फेज आउट किया यहाँ पर वन सेवन, देन पॉसिबिलिटी देखें, मल्टीप्लिकेशन से भी हो जाएगा। अगर ये फर्स्ट वाले स्टेटमेंट में वनली नहीं लिखा रहता देन हम लोग कर सकते थे यस, अगर प्रोडक्ट पता है तो नंबर हमें पता हो जाएगा, लेकिन वनली लिख के ये कंफ्यूज क्रिएट कर दिया बिकॉज अदर पॉसिबिलिटीज़ भी है, जैसे रेशियो में पता है तो तभी हम निकाल सकते हैं, दैट्स वाई जो ऑप्शन नंबर वन है वो गलत है। सो इसका सॉल्यूशन है बी।